हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Classic Kissey में। क्या आपको पता है कि भारत में एक movie किसानों ने फंड इकट्ठा करके बनाई थी और वो फिल्म सफल भी हुई थी? यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस द बेल आइकन. 1976 में श्याम बेनेगल निर्देशित एक फिल्म रिलीज हुई थी, नाम था Manthan. इस फिल्म का निर्माण क्राउडेड फंडिंग द्वारा एकत्रित फंड से हुआ था। अगर आप इसके पोस्टर को देखेंगे तो पाएंगे कि उसके पोस्टर में एक लाइन नज़र आती है सबसे ऊपर, जिसमें लिखा है गुजरात के पाँच लाख किसान पेश करते हैं। Manthan दस लाख के बजट में बनी ये भा, फिल्म भारत की पहली फिल्म थी जिसमें किसी भी प्रोडक्शन हाउस का पैसा नहीं लगा था। अब सवाल यह है कि श्याम बेनेगल को यह फिल्म बनाने का आइडिया क्यों और कैसे आया? इस आइडिया के पीछे दरअसल उस दौर में डॉक्टर वर्गीज कुरियन का द्वारा शूट किया गया ऑपरेशन फ्लड था, जिसकी सफलता के कारण भारतवर्ष दूध का सबसे बड़ा उत्पादक देश बन गया था। इसे वर्गीज कुरियन द्वारा शुरू की गई श्वेत क्रांति भी कहते हैं। श्याम बेनेगल देश के इस दूध आंदोलन से बहुत प्रभावित थे और इस थीम को लेकर एक फीचर फिल्म बनाना चाहते थे, लेकिन समस्या पैसों की थी। फिल्म बनाने के लिए उनके पास पैसे नहीं थे। इस समस्या के लिए आगे आए श्री वर्गीज कुरियन और उन्होंने श्याम बेनेगल को कहा, इस फिल्म के लिए गुजरात के किसान आपकी मदद कर सकते हैं। और उन्होंने वही किया। उन्होंने किसानों से आह्वान किया और ऐसा हुआ कि गुजरात के पाँच लाख किसान भाई बहनों ने दो दो रुपये देकर इस फिल्म का प्रोड्यूस किया। रुपये दो की राशि से गुजरात के पाँच लाख किसान बन गए प्रोड्यूसर। वर्गीज कुरियन ने विजय तेंदुलकर के साथ इस फिल्म की कहानी लिखी। गिरीश कर्नाड ने वर्गीज कुरियन की भूमिका निभाई थी। इस फिल्म का एक गाना प्रीति सागर की आवाज़ में बहुत लोकप्रिय हुआ, मारो गाम काठा पारे जहाँ दूध की नदियाँ बहा ए जा जहाँ कायल। यह फिल्म रिलीज हुई तो अपना संघर्ष और अपनी ज़िंदगी को पर्दे पर देखने के लिए लाखों किसान ट्रैक्टर्स और गाड़ियों में भरकर सिनेमा हॉल आने लगे। शायद यही वजह रही कि फिल्म न केवल अपनी लागत में बहुत सफल रही बल्कि बहुत अच्छी चली भी। अगर आपको हमारा ये एपिसोड अच्छा लगा तो प्लीज़ Classic Kissey चैनल को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।